हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम class 8 book RS Aggarwal chapter 10 profit and loss exercise 10D के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। बच्चों, exercise 10D में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं। आपने क्वेश्चन को सॉल्व करना है और सही जो ऑप्शन है उसके ऊपर टिक करना है। बच्चों, अगर आपने एक्सरसाइज 10A B C को अच्छी तरह से किया है तो आपको exercise 10D के क्वेश्चन सॉल्व करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो हम करते हैं। क्वेश्चन 1 है, Rajan buys a toy for ₹75 and sell it for ₹100, his gain percent निकालना है। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पर क्या दिया गया है, कॉस्ट प्राइस भी दी गई है, बाय मीन्स कॉस्ट प्राइस, और सेलिंग प्राइस भी दी गई है। ठीक है, तो हमारे पास गेन आ जाएगा, मतलब 100 में से हम 75 को माइनस करेंगे तो गेन आ जाएगा, और हम गेन परसेंट का फार्मूला लगा के गेन को परसेंट को निकाल सकते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन 1 है, CP of a toy वो दी है ₹75, selling price of a toy वो है ₹100। ठीक है बच्चों, अब सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से ज़्यादा है तो it means it gains है। ठीक है, तो यहाँ पर हम निकालेंगे गेन इक्वल टू 100 माइनस 75, तो कितना आ जाएगा ₹25। ठीक है, अब गेन परसेंट का फार्मूला क्या आता है, gain upon CP into 100%। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर थोड़ा सा मैं शॉर्टकट लेके ही चलूँगी। गेन हमारे पास आया 25, CP हमारे पास है 75 इंटू 100% और 25 3 ज़ा 75। आगे बच्चों ये किसी पे नहीं कट रहा, तो हमारे पास कितना 100 अपॉन 3% आ गया। ठीक है, अब हमारे पास यहाँ पर क्या है, 100 अपॉन 3% नहीं है, बट यहाँ पर मिक्स्ड फ्रैक्शन में है, तो हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं 100 को 3 से, 3 3 ज़ा 9। ठीक है, और यहाँ पर रिमाइंडर 1 बचे, ऊपर से हमने 0 उतारे, फिर 3 3 ज़ा 9। ठीक है बच्चों, तो हमारे पास कितना आ गया 33 होल 1 अपॉन 3%। और ये कौन से ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में है। तो क्वेश्चन 1 की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, सी होगी। बच्चों आगे क्वेश्चन 2 है, a bat is bought for ₹120 and sold for ₹105, the loss percent. बच्चों वैसे ऑलरेडी इन्होंने बताया कि लॉस परसेंट निकालना है, तो क्वेश्चन 2 देखो आप डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं। अगर आपको क्वेश्चन एक्सरसाइज 10A B C को अच्छी तरह सॉल्व है तो उसको आप डायरेक्ट भी मतलब निकाल सकते हो। मैं आपको इसलिए बता रही हूँ ताकि जिन बच्चों ने वीडियोस नहीं देखी तो उनको ये मतलब कि दिक्कत ना आए समझने में। ठीक है, तो यहाँ पर बच्चों क्या है, CP of a bat वो दी हुई है ₹120 और SP of a bat कितनी होगी, ₹105। अब यहाँ पर क्या है, कॉस्ट प्राइस सेलिंग प्राइस से ज़्यादा है तो हमें क्या होता है, लॉस होता है। ठीक है, तो लॉस कैसे निकलेगा, CP minus SP, ₹120 में से ₹105 को माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, ₹15 आ जाएगा। ठीक है, अब बस लॉस परसेंट सेम गेन की जगह हम लॉस लिखेंगे, हमेशा डिवाइड CP पे निकालते हैं इसको 100%। ठीक है बच्चों, अब लॉस कितना आया था 15, CP कितनी है 120 इंटू 100%, 0 से 0 कट गया, 3 5 ज़ा 15, 3 4 ज़ा 12, आगे जी किस पे जाएगा 2 2 ज़ा 4, 2 5 ज़ा 10, आगे किस पे नहीं कट रहा है तुम्हारे पास कितना 25/2% आ गया। बट आगे ये 25/2 नहीं है तो हम क्या करेंगे, 25 को 2 से मल्टीप्लाई कर डिवाइड करेंगे, 2 1 ज़ा 2, 5 उतारा, 2 2 ज़ा 4, तो कितना आ जाए 12 होल 1/2%। और ये कौन सी ऑप्शन में है, बी ऑप्शन में है। क्वेश्चन 2 की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, बी होगी। अब हम करते हैं question 3। A book seller sells a book for ₹100, gaining ₹20, his gain percent. ठीक है बच्चों, अब बच्चों देखो गेन परसेंट का फार्मूला क्या होता है, gain upon CP into 100%, right. ठीक है, तो हमें क्या चाहिए, CP चाहिए पहले। तो हमारे पास क्या है, सेलिंग प्राइस है और गेन है, तो हमें CP चाहिए। तो हम क्या करें, ये गेन है, जब गेन होता है तो हम क्या करते हैं 100 माइनस 20 करेंगे, मतलब कि सेलिंग प्राइस में से गेन को माइनस करके हमारी CP आ जाएगी। ठीक है बच्चों, तो पहले हम लिखते हैं selling SP of a book, वो कितना है ₹100, गेन हुआ ₹20 का, तो cost price CP of a book कितनी आ जाएगी, सेलिंग प्राइस प्लस और माइनस गेन। ठीक है ना, क्योंकि गेन हुआ है तो उस कॉस्ट प्राइस में से कम होगा, तो 100 माइनस 20 कितना आ जाएगा, 80 आ गया, ₹80 हुआ। ठीक है बच्चों, ठीक है, सेलिंग कॉस्ट प्राइस कम है, कॉस्ट प्राइस 80 और सेलिंग प्राइस 100 है, तो हमें क्या हुआ, गेन हुआ। ठीक है ना, तो इसलिए जब भी हमने CP निकालना है, SP और गेन दिया हो तो हम गेन को सेलिंग प्राइस में से माइनस कर देंगे। अब बच्चों हमने परसेंट है, इन्होंने पूछा है his gain percent, हमने गेन परसेंट को निकालना है, तो गेन परसेंट का यहाँ पर हम फार्मूला लगा देंगे, वो कहता है गेन अपॉन CP। Gain कितना है 20, CP कितना है 80 इंटू 100%, 0 से 0 कट गया, 2 10 ज़ा 20, 2 4 ज़ा 8, फिर 2 2 ज़ा 4, 2 5 ज़ा 10, 2 5 ज़ा 10, 5 5 ज़ा 25%। तो क्वेश्चन 3 की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, बी होगी। ठीक है ना, क्योंकि हमारा आंसर है 25%, तो क्वेश्चन 3 की करेक्ट ऑप्शन बी होगी। ठीक है बच्चों, अब हम करते हैं क्वेश्चन 4।
क्वेश्चन 4 क्या है, on selling an article for ₹48, कोई आर्टिकल है जिसको ₹48 में बेचा, ठीक है, आ शॉपकीपर लॉसेस 20% और उसको 20% का लॉस हुआ। In order to gain 20% what would be the selling price. ठीक है बच्चों, तो 20% के गेन के लिए सेलिंग प्राइस क्या होगी। अब बच्चों यहाँ पर क्या है, हमारे पास 20% लॉस है, पहले तो हम सीपी को फाइंड आउट करेंगे, ठीक है ना, क्योंकि देखो सेलिंग प्राइस दिया हुआ है और शॉपकीपर और लॉस हुआ है। अब इसको गेन को निकालने के लिए तो हमें क्या चाहिए, पहले सीपी चाहिए। ठीक है बच्चों, तो सेलिंग प्राइस गिवन क्या है, selling price of an article ₹48 और लॉस हुआ है 20% का। अब बच्चों यहाँ पर क्या है, 20% लॉस हुआ है, तो यहाँ पर हमें देखो ऊपर वाले क्वेश्चन में हमें क्या था, रुपीज़ में कन्वर्ट है, यहाँ पर परसेंटेज में है, तो यहाँ पर हम सीपी का फार्मूला लगाएंगे, सीपी ऑफ एन आर्टिकल। तो इसका फार्मूला कहता है 100 upon 100 minus loss into SP। ठीक है बच्चों, तो 100 माइनस लॉस कितना है 20 इंटू SP कितना है 48, तो हमारे पास कितना आ जाएगा 100 अपॉन 80 इंटू 48। 0 से 0 कट गया, तो 8 6 48, तो कितना आ जाएगा ₹60। हमारी क्या आ गई, सीपी आ गई। अब हमें क्या पूछा गया है, on selling the same article, अगर यही सेम आर्टिकल वो सेल करता है, नहीं सॉरी क्वेश्चन 4 है ये, हाँ, in order to gain 20% what would be the selling. अब हमें 20% का गेन चाहिए, ठीक है ना, ये तो था लॉस पे था। अब हमारे पास क्या है, सीपी आ गई 60 की। अब हमें पूछा गया कितना गेन चाहिए, 20% का, ठीक है ना। सीपी हमारे पास कितने हैं, ₹60, और गेन चाहिए हमें 20% का, तो यहाँ पर हम सेलिंग प्राइस का फार्मूला लगाएंगे, वो कहता है 100 प्लस गेन अपॉन, यहाँ पर 100 आएगा into CP, 100 plus 20 upon 100 into CP कितनी आई 60, ठीक है, ये सीपी लिखेंगे हम, तो कितना आ जाएगा 120 अपॉन 100 इंटू 60, 0 से 0 कट गया, आगे किस पे जाएगा 2 5 ज़ा 10, 2 3 ज़ा 6, आगे 5 पे चले 5 1 ज़ा 5, 5 4 ज़ा 20, ठीक है बच्चों, तो 5 1 ज़ा 5, 5 4 ज़ा 20, 14 को हम अब 3 से मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों, यहाँ पर 24 है ना, 24, 5 2 ज़ा 10, फिर रिमाइंडर बचा 2 20, 5 4 ज़ा 20, 24 का 3 से मल्टीप्लाई करते हैं, 3 4 ज़ा 12, 2 1 कैरी, 3 2 ज़ा 6 प्लस 1 72। तो सेलिंग प्राइस कितनी आएगी अगर हम 20% का गेन चाहिए, 72 आएगी। और ये कौन से ऑप्शन में है, डी ऑप्शन में है, तो क्वेश्चन 4 की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, डी होगी।
क्वेश्चन 5 है, on selling an article at a certain price a man gains 10%, on selling the same article at double the price gain percentage. अब बच्चों कोई आर्टिकल है जिसको मतलब कि बेचा गया है तो उस पर्सन को 10% का गेन हुआ है। अब कहते हैं अगर उसी आर्टिकल को डबल प्राइस में बनाए तो गेन परसेंट क्या होगा। तो बच्चों यहाँ पर ना तो हमें सेलिंग प्राइस दी गई है ना हमें कॉस्ट प्राइस दी गई है, तो हम क्या करते हैं यहाँ पर कॉस्ट प्राइस को लेट कर देते हैं, let CP of an article. Question fifth है, हाँ ऐसे रख लेते हैं, एन आर्टिकल कितना है ₹100। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पर सेलिंग प्राइस निकालना है हमें, तो गेन कितना दिया गया है 10% का। ठीक है, तो सेलिंग प्राइस का फार्मूला लगाएंगे, वो क्या होता है 100 plus gain upon 100 into cost price. तो 100 से 100 कर गया तो हमारे पास क्या है ₹110 जो है सेलिंग प्राइस आ गई। ठीक है, अब इसी जो आर्टिकल इसको डबल प्राइस में, अब सेलिंग प्राइस हमारे पास ₹110 आ गया। अब हम क्या करते हैं, now double the selling price, हमने गेन परसेंट को निकालना है, डबल the selling price, तो क्या करेंगे ₹110 में 110 को मल्टीप्लाई कर देंगे या 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना है ₹220 आ गया। ठीक है बच्चों, अब हमें क्या निकालना है, गेन परसेंट पूछा है, तो गेन परसेंट में सीपी तो है, पहले हम गेन को निकालेंगे। अब गेन हमारे गेन कितना आएगा यहाँ पर, क्योंकि सेलिंग प्राइस 220 है और कॉस्ट प्राइस क्या है 100 है, तो ठीक है, तो हम क्या करेंगे ₹220 जो सेलिंग प्राइस है उसमें से कॉस्ट प्राइस को माइनस करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा ₹120 गेन आ गया। बस अब हम गेन परसेंट को निकाल लेते हैं। गेन परसेंट का फार्मूला होता है गेन कितना है 120 अपॉन सीपी कितना है 100 इंटू 100%, 100 से 100 कर गया तो कितना आ जाएगा 120%। ठीक है बच्चों, अब ये कौन सी ऑप्शन में है 120%, सी ऑप्शन में है, तो क्वेश्चन फिफ्थ की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, सी होगी। अब बच्चों हम करते हैं क्वेश्चन 6। क्वेश्चन 6 है, banana are bought at 3 4 ₹2 and sold at 2 4 ₹3, the gain percent, हमने गेन परसेंट निकाला। अब बच्चों देखो ये क्वेश्चन देखो, समझो क्वेश्चन को। क्वेश्चन कह रहे हैं कि बनाना are bought at 3, मतलब कि जो सीपी ऑफ 3 बनाना कितनी है वो कितनी है ₹2 है। ठीक है, और सोल्ड, और वही सेलिंग प्राइस ऑफ 2 कितनी है ₹3 है। अब बच्चों यहाँ पर क्या है, जब भी हमने गेन या लॉस निकालना है तो मैंने ये आपको वीडियो बनाई थी जब एक्सरसाइज 10A की, तो मैंने बताया था कि ये इक्वल क्वांटिटी कर दो, या तो हम क्या करते हैं इनको ऐड कर देते हैं, ठीक है, तो हम निकाल लेते हैं, या हम क्या करते हैं 1 का कॉस्ट प्राइस निकालते हैं और 1 की सेलिंग प्राइस निकाल लेते हैं। ठीक है, तो किसी भी तरीके से आप इसको कर सकते हैं। तो अब हम क्या करते हैं, इसको 1 की कॉस्ट प्राइस निकालते हैं और 1 का ही सेलिंग प्राइस निकालते हैं। तो यहाँ पर लिखते हैं, यहाँ पर क्या दिया है, CP of 3 बनाना। ठीक है बच्चों, वो कितनी है, ₹2, और CP of 1 बनाना क्या होगी, तो क्या हो जाएगा ₹2/3। इसी तरह सेलिंग प्राइस ऑफ कितना है, 2 बनाना, वो है ₹3, तो सेलिंग प्राइस ऑफ 1 बनाना कितना आ जाएगी, ₹3/2 हो जाएगी। ठीक है बच्चों, अब देखो यहाँ पर तो ऑलरेडी बताया गया कि कितना गेन परसेंट होगा, कि हमें पता है गेन ही आएगा। ठीक है, अगर हमें बाई चांस नहीं पता कि गेन आना है क्या आना है, या पूछता है कि गेन कितना है और गेन परसेंट पर कितना होगा, गेन या लॉस होगा, ये हमें बताना है। तो बच्चों हमें क्या करना है, हमारे पास 1 की देखनी है हमने, मैंने कहा ना इक्वल क्वांटिटी पे ही हम गेन और लॉस को निकाल सकते हैं। तो CP कितनी है, CP ratio SP कर देंगे, CP कितनी है 2:3 रेशियो, तो ये कितना है 3:2 आ जाएगा। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो 2 2 ज़ा 4 और 3 3 ज़ा 9, तो हमारी सेलिंग प्राइस ज़्यादा है तो हमें क्या हुआ, गेन हुआ। ठीक है, अगर बाई चांस नहीं दिया है तो आपने इस तरह से निकालना है। तो गेन हमारे पास कितना आ जाएगा, सेलिंग प्राइस में से हम गेन में क्या करते हैं, CP को माइनस करते हैं, 3/2 माइनस CP कितनी है, ₹2/3। ठीक है बच्चों, अब इनका हमने LCM लिया तो 3 2 ज़ा 6 आ गया। ठीक है, अब 2 के टेबल 3 से 6, 3 3 ज़ा 9 माइनस 2 2 ज़ा 4, तो कितना आ जाएगा 5/6, ₹5/6, ये हमारा गेन आ गया। अब हमने क्या निकालना है, गेन परसेंट को निकालना है। तो गेन परसेंट का फार्मूला क्या होता है, गेन अपॉन CP into 100। तो गेन कितना आया हमारे पास 5/6, और CP हमारे पास कितना आ गया, हमने 1 का निकालना है 2/3, 2/3 इंटू 100%। ठीक है बच्चों, अब हमने क्या करना है, अब ये 5/6 है, ठीक है, मल्टीप्लाई, तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ गया, ठीक है, अब ये क्या हो जाएगा हमारे पास 3/2 हो जाएगा इंटू 100%। ठीक है, 3 2 ज़ा 6, 2 5 ज़ा 10, 0, फिर 2 2 ज़ा 4, 2 5 ज़ा 10, और 25 को हमने 5 से मल्टीप्लाई किया तो कितना आ जाएगा 125%। ठीक है बच्चों, अब ये कौन से ऑप्शन में है, डी ऑप्शन में है। तो क्वेश्चन 6 की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, डी होगी। ठीक है बच्चों, अब हम करते हैं क्वेश्चन 7। क्वेश्चन 7 क्या कहता है, if the selling price, Of 10 pen is the same as the cost price of 12 pens, then gain percent is. बच्चों क्वेश्चन क्या कह रहे हैं कि is the selling price of 10 pen, selling price of 10 pen is same मतलब equal to cost price of 12 pens. ठीक है, हमें गेन परसेंट निकालना है। तो सबसे पहले बच्चों हम क्या करेंगे, पहले तो हम एक की निकालेंगे। ठीक है, तो एक ही इससे कहते हैं कि हमारा क्वेश्चन जो है इजी हो जाता है। ठीक है ना, तो इसलिए तो हम इसके लिए क्या करेंगे कि हम जो कॉस्ट प्राइस है वो उसको लेट कर लेते हैं, वो एक पेन की क्या है 1 है। ठीक है, तो इसको हम लिखेंगे इस तरह से, लेट, बस ऊपर कर लेते हैं, let CP of 1 pen equal to कितने आ गए, ₹1। ठीक है, तो CP of 12 pen equal to कितने आ जाएगी, ₹12 आ जाएगी। ठीक है, अब हमारे पास SP को हमने करना है, SP कितनी है, SP of 10 pen equal to cost price of 12 pen. ठीक है ना, तो अब यहाँ पर 12 पेन की कितनी आ गई, जो CP है वो 12 है, तो लिखेंगे SP of 10 pens है इक्वल टू ₹12। अब बच्चों अब हम इक्वल कर देते हैं, देखो हमेशा जो गेन और लॉस इक्वल उसमें निकलता है, तो हम CP को भी हम 10 पेन की निकाल लेते हैं, वो कितने आ जाएगी, ₹10 आ जाएगी। ऑब्वियसली 10 को हम 1 से मिल जाएगा तो ₹10 आएगा। देखो कैलकुलेशन इससे क्या ईजी हो जाती है अगर हम 1 को मानते हैं। ठीक है, अब बच्चों हमारे पास क्या है, सेलिंग प्राइस 12 है और कॉस्ट प्राइस 10 है, क्वांटिटी हमारे पास इक्वल होगी, तो हमारे पास क्या होगा, गेन हो गया। तो गेन में हम क्या करेंगे, ₹12 में से 10 को माइनस किया तो हमारे पास आ गया ₹2 आ गया। अब हमने क्या निकालना है, गेन परसेंट निकालना है, गेन परसेंट ही पूछे ना, हाँ गेन परसेंट पूछे, तो गेन परसेंट का यहाँ पर हम लगाएंगे फार्मूला। गेन कितना है 2 अपॉन CP कितनी है यहाँ पर 1 इंटू कितना आ जाएगा यहाँ पर, नहीं CP यहाँ पर 12 10 है, CP कितनी है 10 है, सॉरी, इंटू 100%, 0 से 0 कर गया और 2 को 10 से मल्टीप्लाई किया तो 20% आ गया। ठीक है बच्चों, क्योंकि हमने यहाँ पर 10 क्यों लिया है, ठीक है, क्योंकि हमने 10 पेन के हमने क्वांटिटी सेम ली है ना, तो हमने ये वाली वैल्यू ले रहे हैं, तो इसी की हम CP लेंगे, 10 पेन की CP लेंगे। तो 20% आंसर आया हमारा। तो ये कौन सी ऑप्शन में है, ये सी ऑप्शन में है। तो क्वेश्चन 7 की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, सी होगी बच्चों। ठीक है, अब हम करते हैं क्वेश्चन 8।
क्वेश्चन 8 देखते हैं क्या कह रहे हैं। On selling 100 pencils a man gain the selling price of 20 pencils, his gain percentage. ठीक है बच्चों, तो अब यहाँ पर हम इसको कैसे करेंगे, यहाँ पर क्या क्या है, 100 पेंसिल्स बेच के जो पर्सन को गेन हुआ है वो 20 पेंसिल्स का हुआ है। ठीक है, तो बच्चों यहाँ पर भी अगर हम 1 पेंसिल का निकालते हैं SP, तो हम मान लेते हैं let SP of one pencil, one pencil वो कितना आया रुपीस। ठीक है, तो सेलिंग SP of 100 pencil की कितनी आ गई, रुपीस 100 आ गई। ठीक है ना। अब यहाँ पर हमारे पास जो गेन है वो कितना है, SP of 20 pencils, gain कितना है, SP of 20 pencils. ठीक है, तो हमने रुपीज़ 1 आना है तो 20 का मल्टीप्लाई करके कितना आ जाएगा गेन, रुपीज़ 20 आ जाएगा। ठीक है ना, क्योंकि हमने माना ही 1 है, 1 को 20 से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास 20 आ गया। ठीक है बच्चों, अब हमने निकालनी है CP। अब बच्चों हमारे पास क्या है, ये 100 पेंसिल की 100 आया और गेन हमारे पास आ गया रुपीज़ 20। तो CP में हम क्या करेंगे, 100 में से 20 को माइनस करेंगे तो हमारे पास CP आ जाएगी 100 पेंसिल की। तो CP of 100 pencil, क्योंकि हमारे पास सेलिंग प्राइस भी है, हमने क्वांटिटी सेम कर दी, 100 कर दी ना सेम, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा रुपीज़ 100 में से हमने गेन को माइनस किया तो रुपीज़ 20, तो कितना आ जाएगा CP, rupees 80 आ जाएगा। ठीक है ना। अब हमारे पास CP भी आ गया, हमने क्या निकालना है, गेन परसेंट निकालना है बस। गेन हमारे पास आया 20, CP हमारे पास आ गई 80 इंटू 100%। ठीक है, 0 से 0 कट गया, 2 10 ज़ा 20, 2 4 ज़ा 8, 2 2 ज़ा 4, 2 5 ज़ा 10, 2 5 ज़ा 10, तो 5 5 ज़ा कितना आ जाएगा 25%। ठीक है बच्चों, देखो क्वेश्चन कितना आसान है। जब हम ये रुपीज़ 1 या 100 में निकालते हैं ना तो इससे कहता है कि हमारा क्वेश्चन ईजी हो जाता है। तो क्वेश्चन 8 का आंसर आया है 25% और ये कौन से ऑप्शन में है, बी ऑप्शन में है। तो क्वेश्चन 8 की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, बी होगी। अब बच्चों हम देखते हैं क्वेश्चन 9। क्वेश्चन 9 है Ravi buy some toffee at 5 4 rupees. बच्चों देखो क्वेश्चन को करने के कई तरीके हैं, ठीक है ना। मैं आपको एक इजी वे में बता रही हूँ। I hope ये क्वेश्चन जैसे कि मैंने बताया वो आपको इजी लगा हो और आपको समझ भी आ गया होगा, ठीक है ना। तो क्वेश्चन 9 कर रहे हैं हम लोग। Ravi buys some toffee at 5 4 rupee, ठीक है, मतलब कि CP of 5 toffee कितनी आ गई, रुपीज़ 1, ठीक है, और and sell them at 2 4 rupees, ठीक है। और जो 5 की उसने 1 रुपये में खरीदी, बट उसने जो दो उसने 1 रुपये में बेची। फाइंड गेन परसेंट निकालना है। तो बच्चों पहले तो हम क्या निकालते हैं, इनकी एक एक की हम कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस को निकाल लेते हैं, ठीक है। तो CP of 5 rupees, 5 toffees, sorry 5 toffees equal to ₹1। तो CP of 1 toffee कितनी आ जाएगी बच्चों, हम क्या करेंगे ₹1/5 से डिवाइड कर देंगे, ठीक है ना। अब हमारे पास आ गई SP of 2 toffee कितनी आ गई ₹1। तो SP of 1 toffee क्या आ गई ₹1/2 आ गई, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पर वैसे बोला गया है कि कितना गेन परसेंट है, तो हमें पता ही है कि यहाँ पर गेन है, तो गेन में क्या करते हैं, सेलिंग प्राइस में से कॉस्ट प्राइस को माइनस करते हैं, ठीक है। और हम इसको निकाल भी लेते हैं, जैसे देखो ना 1/5 हमारे पास CP आया, इस टू सेलिंग प्राइस के 1/2 क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे 2:5 आ गया, तो ये क्या थी CP थी, ये SP थी, तो SP ज़्यादा आ गई, ठीक है ना। क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं जब भी फ्रैक्शन की फॉर्म में हो, तो इससे सेलिंग प्राइस ऑब्वियसली फिर हमारे पास गेन हुआ है, तो सेलिंग प्राइस कितना है 1/2 माइनस और CP कितनी है 1 टॉफ़ी की, हमने क्वांटिटी सेम करनी क्योंकि गेन और लॉस हमेशा सेम क्वांटिटी पे ही पता चलते हैं। 1/2 1/2 माइनस 1/5 10 आया, तो 5 माइनस 2 कितना आ गया ₹3/10। ये हमारे पास क्या आ गया, गेन आ गया, ठीक है। अब गेन परसेंट निकालना है, ठीक है। गेन परसेंट यहीं पर निकाल लेते हैं। गेन कितना आया 3/10 और यहाँ पर अपॉन CP हम 1/5 लिखेंगे इंटू 100, ठीक है। तो इसको हम करेंगे 3/10, अब ये 5/1 आ जाएगा इंटू 100, 100 से 100 कट गया तो कितना आ जाएगा 15%, ठीक है बच्चों। देखो कितना इजी था क्वेश्चन है, देखने में लगता है जब आप इसको इजी वे में सॉल्व करोगे तो आपको बहुत इजी क्वेश्चन लगेगा, आपको मज़ा भी आएगा। बस ये है कि आप प्रैक्टिस करो, जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतने आपको क्वेश्चन ईजी लगने शुरू हो जाएंगे। तो बच्चों जो हमारे पास क्वेश्चन 9 है, इसका हमारे पास आंसर आया है 3 5 15, 3/10 है ना, हाँ 150% आ गया, हाँ ये गलत हो गया। तो यहाँ पर क्या था 3/10 गेन है, है ना, इंटू इसको क्रॉस किया 5.1, तो ये 0 से 0 कट गई, तो यहाँ पर आ गया 10, तो 5 10 50, 53 मल्टीप्लाई 3 150% आया इसका आंसर। हाँ तो क्वेश्चन 9 की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, डी होगी, क्योंकि डी ऑप्शन में 150% दिया हुआ है। अब हम करते हैं क्वेश्चन 10।
क्वेश्चन 10 क्या है, oranges are bought at 5 for ₹10, ठीक है ना। 5 ऑरेंजेस की जो कॉस्ट है वो कितनी है, 10 है, और 6 को हमने बेचा गया है। 6 ऑरेंजेस की जो ये CP है ये SP है वो कितनी है, ₹15 है। ठीक है बच्चों, देखो या तो आप इनको मल्टीप्लाई करके कर लो ऑरेंजेस को, या तो आप सीधा करो एक का प्राइस निकालो। इजी वे में है, इसी मेथड को आप याद रखो, बिलीव मी आपको ये क्वेश्चन है इजी लगने शुरू हो जाएंगे। ठीक है बच्चों, तो पहले लिखेंगे CP of 5 oranges कितनी है, ₹10। तो CP of 1 orange तो क्या हो जाएगा, ₹10 अपॉन 5, काटा तो ₹2 आ गया। ठीक है ना, 2 पे कर जाएगा ना, 5 2 ज़ा 10। अब सेलिंग प्राइस ऑफ 6 कितनी है, ₹15। Selling price of 6 oranges ₹15, ठीक है। तो सेलिंग प्राइस ऑफ 1 ऑरेंज कितने आ जाएगी, ₹15 अपॉन 6। तो किस पे चलेगा, 3 के में 3 5 ज़ा 15, 3 2 ज़ा 6, कितना आएगा, ₹5 अपॉन 2 आ गया। अब यहाँ पर पूछा गया है गेन परसेंट। अब हमें पता है कि यहाँ पर गेन परसेंट पूछा गया है तो ऑब्वियसली गेन हुआ है। अगर नहीं पता तो हम इसको इस तरह निकाल के देख रहे हैं, CP ratio SP, CP कितने है 2 और सेलिंग प्राइस कितने है 5 अपॉन 2। तो बच्चों यहाँ पर कुछ नहीं है तो 1 मान लेते हैं, तो क्रॉस मल्टीप्लाई तो 4:5, तो कॉस्ट प्राइस 4 आ गई और सेलिंग प्राइस 5 आ गई। सेलिंग प्राइस ज़्यादा है तो इसका मतलब हमें गेन हुआ है। ठीक है, अगर नहीं हमें दिया गया तो हम इस तरह से इसको फाइंड आउट करेंगे। तो गेन में क्या करेंगे, सेलिंग प्राइस में से CP को माइनस करेंगे। सेलिंग प्राइस कितना है 5 अपॉन 2 माइनस यहाँ पर आ जाएगा 2, तो यहाँ पर 2 लिया, यहाँ पर 5, 2 2 ज़ा 4 आ गया, तो कितना आ गया ₹1 अपॉन 2 का गेन आ गया। हमें चाहिए गेन परसेंट, तो गेन परसेंट का फार्मूला होता है gain upon CP into 100। Gain कितना है 1 अपॉन 2 अपॉन, और यहाँ पर CP कितना आएगा 2 इंटू 100% आ गया। ठीक है बच्चों, अब बच्चों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कुछ नहीं है तो यहाँ पर हम 1 मान लेते हैं। ठीक है ना, तो कैसे होएगा 1 अपॉन 2, इसका रेसिप्रोकल होगा, यहाँ पर क्या आ जाएगा 1 अपॉन 2 इंटू 100%। अब इसको काट देते हैं, 2 5 ज़ा 10, 0, 2 2 ज़ा 4, 2 5 ज़ा 10। तो यहाँ पर कितना आया गेन परसेंट 25% आया है। और ये क्वेश्चन 10 की कौन से ऑप्शन में है, डी ऑप्शन में है। तो क्वेश्चन 10 की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, डी होगी। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन 11 को भी सॉल्व कर लेते हैं इस वीडियो में। क्वेश्चन 17 मिनट्स की वीडियो बन गई। चलो क्वेश्चन 11 को भी कर लेते हैं।
ठीक है। By selling a radio for ₹950 a man losses 5%, what percent shall gain by selling it for ₹1040। मतलब कि एक पर्सन ने रेडियो को सेल किया, उसका क्या कॉस्ट थी, ₹950 थी, तो उसको 5% का लॉस हुआ, ठीक है। अब वो कहते हैं कि इसको अगर वो 140 का तो किसको गेन होगा, कितना परसेंट गेन होगा, ठीक है बच्चों। तो सबसे पहले बच्चों हम यहाँ पर क्या निकालते हैं, सीपी को निकालते हैं, ठीक है ना। अगर सीपी दिया होगा तो हम क्या निकालते हैं, गेन परसेंट को निकाल सकते हैं, ठीक है। तो क्योंकि हमारे पास सेलिंग है तो यहाँ पर हमारे पास क्या है, एसपी ऑफ अ रेडियो वो दिए ₹950, लॉस है 5%। अब यहाँ पर 5% है तो अब यहाँ पर हम सीपी का फॉर्मूला लगाएंगे, वो क्या होता है 100 अपॉन 100। अब यहाँ पर लॉस है माइनस लॉस इंटू एसपी कितने 950, तो 100 अपॉन 95 इंटू 950, 95 1 ज़ा 95 10, तो कितना आ गया ₹1000 हमारी क्या आ गई, सीपी आ गई, ठीक है बच्चों। अब एसपी कितनी दी हुई है, ₹1040, ठीक है। अब हमें गेन परसेंट निकालना है, गेन परसेंट ही पूछा है, हाँ gain, what percent shall gain है ना, गेन पूछा है, तो गेन को निकाल लेते हैं। तो क्या करेंगे, एसपी माइनस सीपी, तो एसपी हमारे पास ₹1040 रुपीज़, अब यहाँ पर सीपी कितनी आ गई 1000, तो गेन कितना आ जाएगा ₹40 का आ गया। अब गेन परसेंट निकालने के लिए बस वही फार्मूला लगाना है, गेन अपॉन सीपी। तो गेन और लॉस हमेशा सीपी पे निकलता है, इस चीज़ का आपने हमेशा ध्यान रखना है। अगर आपने एक्सरसाइज 10A की वीडियोस नहीं देखी हैं तो मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ, जो गेन और लॉस है हमेशा सीपी के ऊपर ही हम कंसीडर करते हैं। तो गेन को हम सीपी से डिवाइड करेंगे, 40 अपॉन गेन सीपी कितना आया था 1000 इंटू 100%, 0 से 0 कट गई, एक 0 से ये कट गई, तो हमारे पास 4% आया है। 4% गेन होगा अगर वो 1040 रुपीज़ में बेचेगा। तो ये कौन सी ऑप्शन में है, 4% ए ऑप्शन में है। तो बच्चों क्वेश्चन 11 की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, ए होगी। बच्चों इस वीडियो में ना हम क्वेश्चन 1 से लेकर 11 तक ही सॉल्व करेंगे। I hope ये सारे क्वेश्चन आपको अच्छी तरह से समझ आ गए होंगे। अगर वीडियो यूज़फुल लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. Next video में क्वेश्चन 12 से स्टार्ट करेंगे।